हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। मैंने आप सबके साथ बहुत सारे facial kit का रिव्यू एंड डेमो शेयर किया हुआ है और आज मैं शेयर करने वाली हूँ ऑर्गेनिक हार्वेस्ट का ये Kumkumadi facial kit with saffron. इसको मैंने काफ़ी टाइम पहले यूज़ किया था बट रिव्यू शेयर नहीं किया क्योंकि इसको यूज़ करने के टाइम मुझे कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, तो मुझे लगा कि मुझे इसका रिव्यू शेयर नहीं करना चाहिए। बट फिर सोचा जब सब कुछ अच्छा रहता है तब तो हम वीडियो शेयर कर देते हैं, बट जब कोई प्रॉब्लम हो गई है तो नहीं करना ये गलत हो जाएगा। तो आज इसलिए ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ। आप इसे पूरा ज़रूर देखिएगा जिससे आपको असली बात पता चलेगी और इसका रिज़ल्ट कैसा रहा वो आपको वीडियो के एंड में पता लग जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा इसका बॉक्स। ये है एक इंस्टेंट ग्लो facial kit और ये एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। इसमें आपको पांच स्टेप्स मिलते हैं। तो इस तरीके के कुछ पाउचेज आपको मिल जाएंगे। वैसे तो मैंने इसको एक बार में यूज़ कर लिया है बट इसमें इतनी क्वांटिटी रहती है, आप चाहो तो इसको दो बार भी यूज़ कर सकते हो। तो फर्स्ट स्टेप जो है वो है क्लिनज़र का। तो इस तरीके का ये पाउच है, इसको हमें कट करके इसका क्लिनज़र निकाल लेना है। फर्स्ट स्टेप में आपको अपने फेस को क्लीन करना है जिससे कि जो भी डर्ट वगैरह हो, गंदगी हो, वो आपके फेस से निकल जाए और आपका फेस फेशियल करने के लिए रेडी हो जाए। तो ये कुछ इस तरीके का लाइट येलोइश कलर का जो है आ, आ, इसका क्लिनज़र है, बिल्कुल जेल लाइक फार्मूला है और काफ़ी अच्छी इसकी फ्रेगरेंस थी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था इसको यूज़ करना और इस तरह से बिल्कुल चिकना सा था तो इसको फेस पर लगाना और इसे मसाज करना बहुत अच्छा लग रहा था। तो I think इसमें लिखा हुआ था दो मिनट की मुझे मसाज देनी थी और इसके बाद इसको वाइप आउट करना था। बट इसको जैसे मैंने यूज़ करा दो मिनट होते होते मुझे ऐसा लगा हल्की हल्की सी फेस पे जलन शुरू हो चुकी है, बट मैंने ध्यान नहीं दिया और पूरा मैंने इसको कर लिया और इसके बाद मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया क्योंकि मुझे हल्की जलन हो रही थी तो मैंने इसको वाइप आउट नहीं किया। तो मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया, पानी से धो लिया जिससे कि ये निकल जाए। फिर भी आप देख सकते हो अभी हल्की हल्की रेडनेस मेरे गले पर शुरू हो चुकी है और हल्की हल्की मुझे जलन सी फील हो रही है। बट मैं चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ जो कि था इसका स्क्रब। तो ये भी पाउच में था, इस तरीके का इसका कंसिस्टेंसी कुछ वाइट कलर की, और इसको भी मैंने अप्लाई कर लिया वही हल्की फुल्की जलन के ऊपर ही। और इसके बाद मैं इसकी मसाज करने लगी तो करीब दो से तीन मिनट ही हुए थे कि मुझे ऐसा लगा कि मतलब कि कुछ जलन मेरी फेस की बढ़ रही है। और इसके पहले भी मेरे साथ एक बार ऐसा हो चुका है कि मैंने कुछ ऑर्गेनिक एलोवेरा जेल का यूज़ किया था अपने फेस पर और पाँच मिनट के अंदर ही मेरे फेस पर एकदम रेडनेस हो गई थी और काफ़ी जलन हो रही थी। तो मुझे वो फीलिंग अंदर से हो रही थी कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रहा है। तो मैंने मतलब पाँच मिनट तक तो वेट नहीं किया, दो तीन मिनट ही स्क्रब किया और उसके बाद मैं मैंने सोचा चलो इसको वॉश कर देते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेती हूँ या फिर इसको कंटिन्यू नहीं करती हूँ। तो इसको मैंने धो लिया। फिर भी एक बार को लगा कि चलो अच्छा आगे कुछ जो है वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ तो कर ही डालती हूँ। तो यहाँ तक फेस आप देख रहे हो कि ठीक लग रहा है, बट मुझे थोड़ी थोड़ी टेंशन हो रही थी और गले में पैचेस दिख रहे हैं रेड कलर के। अब ये थर्ड स्टेप है जो कि है जेल का। तो जेल मैंने अपने हाथों पे निकाल लिया, जैसे कि पहले आपने क्लिनजर देखा था उसी टाइप का कुछ जेल था, डार्क येलो कलर का है ये, बट मेरी हिम्मत नहीं हुई। अभी आप देखोगे मैंने अभी कैमरा बंद नहीं किया है, मैं अपने फेस को मिरर में देख रही हूँ कि क्या हो रहा है, हल्की जलन हो रही क्या, चकत्ते से आ रहे हैं क्या, क्योंकि पहले जो हुआ था मुझे प्रॉब्लम एलोवेरा जेल की वजह से ऑर्गेनिक, वो था कि पूरे फेस पर मुझे लाल लाल से जो है चकत्ते से हो गए थे और मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। तो मैं वही देख रही हूँ कि क्या हो रहा है फेस पर। अभी बहुत ज़्यादा मुझे चेहरे पर नहीं नज़र आ रहा था, पर जलन काफ़ी हो रही थी और आप मेरे फेस से देख सकते हो मैं कितनी टेंस हूँ इस समय, बहुत ज़्यादा मुझे टेंशन हो रही है कि मैं इसको आगे कंटिन्यू करूँ कि नहीं करूँ। तो मैं करीब इसको लगाने के बाद, मतलब स्क्रब करने के बाद मैंने जेल वाला स्टेप अभी थोड़ा छोड़ा और करीब 20 से 25 मिनट का मैंने वेट किया। तो इस तरीके का हाल हो रहा था मेरा, मुझे बहुत डर लग रहा था कहीं ऐसा ना हो कि फेस पे कुछ गड़बड़ हो जाए या फिर स्किन में कुछ खराबी आ जाए। तो ये होता है कई बार ऐसे जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स होते हैं उस पर ये मेंशन किया हुआ है कि किया हुआ रहता है कि मतलब हो सकता है कि कई बार ऑर्गेनिक जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो हर किसी की स्किन को ना सूट करें। तो अभी तक इतने भी मैंने प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं उसमें कभी ऐसा नहीं हो, बस ये दो, दो बार की है, एक ये और इसके पहले वाला एलोवेरा जेल जो किसी और ब्रांड का था, उससे मुझे ये प्रॉब्लम आई थी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट यूज़ करने से कि मेरे स्किन पर जलन और रेडनेस की प्रॉब्लम हुई थी। खैर मैंने करीब 20-25 मिनट का वेट किया और उसके बाद मुझे लगा कि शायद अब जलन कम हो रही है तो मैं नेक्स्ट स्टेप पे जाती हूँ। तो मैंने फिर आगे का स्टेप कंटिन्यू किया, जो मैंने जेल निकाल कर रखा था वो मैंने अपने फेस पर अप्लाई किया और करीब 20 से 25 मिनट बाद जैसे मैंने बोला कि जलन हल्की हो रही थी, तो जब मैंने जेल अप्लाई किया तो जलन थोड़ी थोड़ी और कम होनी शुरू हो गई, क्योंकि जेल में हल्की हल्की मुझे ऐसा लगा ठंडक सी फील हो रही है। तो वो लगाने के बाद मुझे अच्छा लगने लगा और मुझे लगा कि नहीं अब ठीक हो जाएगा और रेडनेस भी कम होने लगी थी। तो यही जो प्रॉब्लम थी ये मेरे साथ हुई, तो मुझे नहीं समझ में आ रहा था कि मैं ये वीडियो आप सबके साथ शेयर करूं कि नहीं करूं, लोगों को ऐसा ना हो कि गलत मैसेज चला जाए कि ये प्रोडक्ट ख़राब है या फिर हर और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट हमें सूट नहीं करेगा, इस तरीके का प्रॉब्लम देगा, तो कुछ भी हो सकता है। बट मुझे लगा कि अगर ये आगे सही जा रहा है तो मैं इसको आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो अब मैंने जेल से मसाज करने के बाद अपने फेस को वाइप कर दिया है, मैंने इसको वॉश नहीं किया है, टिश्यू की हेल्प से मैंने इसको वाइप कर दिया। अभी जो फोर्थ स्टेप था वो था क्रीम का। क्रीम इसकी काफ़ी अच्छी गाढ़ी सी थी, हल्की सी आप देख सकते हो, बिल्कुल लाइट जो है हल्का येलो काइंड ऑफ शेड लिए हुए है। तो इसको मैंने अप्लाई किया, काफ़ी अच्छी फ्रेगरेंस थी और काफ़ी अच्छी मुझे लगी क्रीम भी। अभी मुझे फेस पे कोई भी दिक्कत नहीं हो रही थी, मुझे आराम मिल गया था, जो भी जलन या फिर मुझे रेडनेस थी वो। तो इसको मैंने अच्छे से मसाज किया, करीब 10 मिनट इसकी मसाज करनी थी। और ये क्रीम मुझे इतनी ज़्यादा पसंद आई कि जब मैंने इसको रिमूव किया, आप आगे इसका जो है जो रिज़ल्ट है वो देखोगे तो आप हैरान रह जाओगे। और यहाँ शायद वीडियो में उतना अच्छे से ना दिखाई दे, बट जो एक्चुअल मैंने फ़ील किया वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो इसको मैंने इस तरीके से पूरे फेस नेक पर अच्छे से अप्लाई कर लिया है और सर्कुलर मोशन में इसकी मसाज कर रही हूँ। तो अपने जो है चीक्स पर, अपनी नोज़ पर एंड जो है अपने जो नेक एरिया पर आप अप अपवर्ड मोशन में इस तरीके से मसाज कर लीजिए अच्छे से, जैसे फेशियल के स्टेप्स होते हैं।
और मसाज करते करते ये आपकी स्किन में इस तरीके से अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी, जो वाइटनेस थी वो चली जाएगी और हल्का सा आपको ये जो ऑयल जैसा फील होगा कि जो अच्छे से आपकी स्किन पर जो है वो जैसे कहते हैं ना मेल्ट हो जाना क्रीम का, वो इस तरीके से हो जाएगी। और अभी आप देख सकते हो कितना अच्छा चेहरे पर ग्लो आ रहा है और चेहरा बहुत अच्छा सा जैसे कहते हैं ना वाइटनिंग इफेक्ट आ गया है, तो हल्का जो है रंग भी निखरा हुआ सा लग रहा है। अभी लास्ट स्टेप है मास्क का, तो मैं अब इसके बाद मास्क अप्लाई करने जा रही हूँ। तो मास्क भी काफ़ी अच्छा था, इसका क्रीमी सा गाढ़ा सा था और हल्का वाइट कलर में था। तो इस तरीके से इसका मास्क है, पूरे फेस एंड नेक पर मैं इसको अप्लाई कर लूँगी। और ऐसे देखा जाए तो जो प्रॉब्लम हुई सो हुई, लेकिन मुझे इसका रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। तो अगर आप एक बार इसको ट्राई करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। एंड मुझे ज़रूर बताइएगा कि अगर आप इसको ट्राई करते हो कि आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम हुई है कि नहीं हुई है, या फिर आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर चुके हो तो आपके साथ ऐसा हुआ है कि नहीं हुआ है, तो वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जो प्रॉब्लम मुझे आई है वो हर किसी को आए, बट मुझे भी ये पता चलना चाहिए कि सबके साथ ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है। तो वैसे एंड रिजल्ट मुझे इसका बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आप देख सकते हो कि चेहरा काफ़ी अच्छा ब्राइट दिख रहा है एंड काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है। ओवरऑल मुझे प्रोडक्ट अच्छा लगा है। अगर वो प्रॉब्लम नहीं होती तो मुझे हंड्रेड परसेंट अच्छा लगता। अभी मैं इसको नाइन्टी परसेंट तक ही दूंगी, जो टेन परसेंट है वो मेरी स्किन पे जो प्रॉब्लम हुई तो इसके लिए मैं कट कर लेती हूँ। तो बस ये था आज का मेरा रिव्यू एंड डेमो। अगर आपको ये ऑनेस्ट रिव्यू वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और आ, मेरे चैनल पर नए आए हो तो इसको सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, जिस, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहेगी और ये बिल्कुल फ्री है। Thank you so much for watching.